मांजरेकर का खुलासा धोनी ने मुझसे कहा था कब तक खेलेंगे क्रिकेट भारतिय चीम के पुर्व बल्लेबाद संजय मंजेश कर वो लगता है कि महेंजर सिंग धोनी आईपिल में अच्छा प्रेदरिशन करेंगे मांजरेकर ने कहा कि जब उनके धोनी से कोहली के साधी के समारों में बात हुई थी तब पुर्व कप्तान ने कहा था कि जब तक वो टीम में सबसे तेज दोरने वाले खिलाडी रहेंगे वो खेलते रहेंगे इस सल आईपिल का आयोजन 19 सितंबर से 10 नमंबर के बीच संयुक्त अरब अमिरात में होने जा रहा है और यहां धोनी चेनने सुपर किंग्स के कप्तानी करते नज़र आएंगे वह 2019 वर्ल्ड कप के सेमी फाइनल के बाद से पहली बार आईपिल में क्रिकेट खेलेंगे मांजरिकर ने स्टार स्पोर्ट्स के सो में कहा मुझे लगता है कि वह काफी अच्छा करेंगे अंतरास्ट्री अस्तर की अपएक शाववा आईपिल में सफल और निरंतर रहते हैं इस का कारण यह है कि उन्हें पता है कि उन्हें वहाँ चार-पांच गेंदबाजों को समखालना है उन्होंने कहा आईपिल में कुछ अच्छे और कुछ नहीं अंतुराश्टी अस्तर को आपको पांच सिर्ष अस्तर के गेंदबाजों को जेलना होता है इसलिए वो इस तरह के गेंदबाज चुनने और उन पर रन बनाने में काफी अच्छे है मांजरेकर ने कहा कि उन्होंने धोनी से कोहली की शादी के मौके पर बात के थी और तब वो आत्म विश्वास से भरे थे मांजरेकर ने कहा विराद कोहली के शादी पर मुझे धोनी के साथ समय बिताने का थोड़ा समय मिला था और उन्होंने कहा था कि जब तक मैं टीम के सबसे तेज स्प्रिंटर को हरा सकता हूँ तब तक मैं अपने आपको अंतराश्चे क्रिकेट पर खेलने के लिए फट मानता हूँ मांजरेकर ने कहा इसलिए एक बल्लेबाज के तौपर मैं आईपेल में धोनी को अलग नहीं देखता बल्कि मैं कहता आ रहा हूँ कि जिस अस्तती में हम हैं वो धोनी के लिए एकदम सही है जहां दिमाग का काम हो पावर हिटिंग का नहीं